ओम हनुमंते नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना YouTube channel पर। आज मैं आपको बहुत ही साधारण से उपाय बताऊंगा कर्ज मुक्ति के। कितना भी बड़ा कर्ज हो, शीघ्र ही कर्ज दूर होगा, धन की प्राप्ति होगी, हर मनोकामना पूरी होगी आपकी। बालाजी महाराज की कृपा से आने वाले समय में शीघ्र ही आपके ऊपर से कर्ज सदा मदा के लिए दूर हो जाएगा। माता लक्ष्मी की कृपा होगी और आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी। कर्ज मुक्ति से छुटकारा मिलेगा, धन की प्राप्ति होगी, संतान की प्राप्ति होगी और हर प्रॉब्लम आपकी सॉल्व होंगी। बस आपको साधारण से उपाय करने हैं। साधारण से ये उपाय आपके जीवन में बाहर लाएंगे, जीवन में खुशहाली आएगी और आपका घर खुशियों से भरा रहेगा। कुछ बातों का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना भी होगा। जब ग्रहण की शुभ दृष्टि इंसान के ऊपर आती है तो उसके सारे कार्य बनने शुरू हो जाते हैं। जब ग्रहण का शुभ योग इंसान के ऊपर बनता है तब उनको संतान धन की प्राप्ति होती है और इंसान आगे बढ़ता है, तरक्की के रास्ते मिलते हैं, बाहर जाने के योग प्राप्त होते हैं। जिस प्रकार से मैं आपको उपाय बताऊंगा उसी प्रकार से आप उपाय करते जाएं। नंबर एक, आप प्रतिदिन ध्यान रखना है आपको, प्रतिदिन आपको तीन जगह दीपक जलाना प्रारंभ करना है। हनुमान जी के सामने, तुलसी के सामने और माता लक्ष्मी जी के सामने। नंबर दो, जब आपकी किचन में खाना बने तो उसमें से पहली रोटी गाय के नाम की निकालना शुरू कर दें। पहली रोटी गाय माता के नाम की निकालें और उस पर थोड़ा सा ध्यान रखें, थोड़ा सा गुड़ रख दें। गुड़ रख करके यह रोटी प्रतिदिन का नियम बना लें और प्रतिदिन आपको गौ माता को खिलानी है। नंबर तीन, प्रत्येक मंगलवार की मंगलवार को, प्रत्येक मंगलवार की मंगलवार को एक नारियल लेकर के उस पर मोली बांध करके हनुमान जी के सामने चढ़ाना प्रारंभ कर दें। मंगलवार के दिन थोड़ी सी पीली सरसों हाथ में लेकर के ओम हनुमंते नमः इस मंत्र को पढ़ करके उसमें फूंक मार के इक्यावन बार ये मंत्र पढ़ें या इकतीस बार पढ़ें और इस पीली सरसों को आप अपने पूरे घर में डालना शुरू कर दें। यह लगातार मंगलवार आपको करना है।
अगला उपाय, शनिवार के दिन एक नींबू लेना है आपको जिसमें दाग ना लगा हो, कोई भी दाग नहीं होना चाहिए, बिल्कुल साफ नींबू होना चाहिए। वह नींबू आप ले लें और घर के मेन दरवाजे से सात बार उतार के दो टुकड़े उसके करके चौराहे पर फेंकाएं। घर की मुसीबतें दूर होना शुरू हो जाएंगी। शनिवार के दिन, शनिवार के दिन आपको ध्यान रखना है, शनिवार के दिन आपको घर से पुरानी झाड़ू निकाल देनी है और शुक्रवार के दिन पहले ही एक झाड़ू घर में ला करके रख लें। शनिवार को घर से झाड़ू बाहर निकालनी है पुरानी वाली और नई झाड़ू ला के रख लें। और लगातार पांच शुक्रवार माता लक्ष्मी के सामने, मंदिर में माता लक्ष्मी जी के सामने आपको झाड़ू रख करके आनी है। माता लक्ष्मी की मूर्ति ना हो तो भगवान की मूर्ति किसी की भी हो, आप माता दुर्गा के सामने कहीं भी साइड में, बिल्कुल सामने ना रखें, मंदिर में साइड में किसी कोने में झाड़ू रख करके आनी है। माता लक्ष्मी की इतनी कृपा होगी कि पैसों की वर्षा होगी, हर परेशानी दूर होना शुरू हो जाएगी। मंगलवार की मंगलवार को हनुमान जी के सामने मूंग की दाल, मसूर की दाल, मसूर की दाल रखना प्रारंभ कर दें। मसूर की दाल में मूंग के दाने तीन चार उसमें डालें, ज्यादा नहीं, और बाकी सारी मसूर की दाल होनी चाहिए। उसमें थोड़ा सा गुड़ भी डालें और अगर संभव हो सके तो उसमें तांबे का सिक्का भी डाल दें और यह हनुमान जी के सामने चढ़ाना प्रारंभ कर दें। प्रति मंगलवार की मंगलवार को हनुमान जी के सामने नारियल चढ़ाएं और वहां पर आपको चमेली के तेल का दीपक जलाना प्रारंभ कर दें। चमेली का तेल का दीपक जब जलाएंगे तो उसमें दो लौंग डालनी है आपको। चमेली के तेल का दीपक जलाते समय दो लौंग उसमें डालनी है और वहीं खड़े होकर के आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना है। इस बात का ध्यान रखें कि कोई आपको टोके नहीं, आपकी परेशानी हो दूर हो जाना शुरू हो जाएंगी। एक नारियल पर मूली लपेटें, उसको माता के सामने चढ़ाना प्रारंभ कर दें और यह आप लगातार सात शुक्रवार करें। माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर होगी, आपकी सारी परेशानियां दूर होना शुरू हो जाएंगी। वीरवार के दिन सात पीली कौड़ी, दो हल्दी की गांठ, यह पीले कपड़े में बांधें, भगवान विष्णु के सामने अर्पण कर दें और वहीं पर खड़े होकर के ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम से गुरुवे नमः इस मंत्र का जाप करें और आपको वह अपनी तिजोरी में रख लेनी है। ये आपको पांच गुरुवार करना है और पांच गुरुवार यही क्रिया करनी है आपको कि जो सामान है आपको वह अपनी तिजोरी में रखते जाएं तो धन आना शुरू हो जाएगा। भगवान विष्णु की कृपा आपके ऊपर होना शुरू हो जाएगी। सात लौंग, ध्यान रखें, सात लौंग आपको अपने उल्टे हाथ में लेनी है। सात लौंग और सात ही काली मिर्च आपको अपने उल्टे हाथ में लेनी है और एक एक लौंग सीधे हाथ से अपने ऊपर उसारना है। ऐसे सात बार उसारना है और उनको कहीं भी गड्ढा खोद के दबा दें, परेशानी दूर हो जाएगी। थोड़े से काले उड़द के दाने लेने हैं शनिवार के दिन। काले उड़द के दाने थोड़े से लेने हैं और आपको प्रार्थना करनी है कि हे शनिदेव, हमारे ऊपर से सारी परेशानियां, दुख, संकट दूर हों। ऐसा कह करके आप उन उड़दों को सात बार अपने ऊपर उसारें। सात बार उसके बाद में मेन दरवाजे से उसारें और उनको कहीं भी किसी नदी के किनारे फेंकाएं। प्रत्येक मंगलवार की मंगलवार को अपने हाथ से हनुमान जी के चोला चढ़ाना प्रारंभ कर दें, जिस प्रकार से आपको सामने स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं। इसी प्रकार से आपको अपने हाथ से हनुमान जी का चोला चढ़ाना है। और जब आप चोला चढ़ा लें तो उसमें से थोड़ा सा सिंदूर जरूर लाएं घर में और उससे अपने घर में स्वास्थ्य चिन्ह बनाएं। ऐसा करने से धन की बरकत होती है, हनुमान जी की कृपा प्राप्त होती है और हर परेशानियां दूर हो जाती हैं। तो ये उपाय थे, साधारण से उपाय हैं, आप इनको जरूर करें और फिर देखें आपको बहुत बड़ा लाभ मिलेगा, आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी सदा मदा के लिए और बालाजी महाराज की भरपूर कृपा होगी।